तो आप सभी को नमस्कार और आज हम फिर से आपको दिखाने वाले हैं इनोवा हाई क्रॉस का जो टॉप एंड वरियेंट है जे डिक्सों मोडल तो जैसे कि देख सकते हैं आज हमारे पास बुकलेट हुए है और यह टोटा वालों का ही बुकलेट है तो इसके अकॉर्डिंग हम काम किया है जैसा कि यहां पर साइड बीडिंग लगाए है रूफ रेल जो यह दिख रहा है यह नहीं लगाए है हम दूसरा रूफ रेल लगाए है यहां पर देखेंगे तो यह क्रोम वेगारा का जो भी आइटम है सारा काम हुआ है इस इनोवा हाई क्रोस में और यह गा पेंड मोडल में भी आपको ज़रुवद की पस delays ज्याइक कर दे कपके चलिए कई के लिफ अधा कर दें तो श्याँ हम इसı इंण हरो बात कर सो यह लगाने हैं छोटे-छोटे इसे हम ग्रील क्रोम या ग्रील जोल्स भी बोल सकते हैं कमपनी कि भासा आएं और यहां पर देखेंगे तो यह फ्रण रन जो है यह लगा दिये गया है यह देख सकते हैं यह और इसमें डबल टेप वेगार जो है और अंदर से सीलिकॉन लगाएकर इसको किए गये हैं तो फ्रंट से जो लुक है आप जैसा की देख पा रहे होंगे काफी बढ़िया निकल के आया है इसमें जरुवत थी प्रोजक्टर फोग लाइट चेंज करने की पर भाईया कि अभी नहीं है इन्हें अगर लगेगा कि हां लाइट की समस्या तो बाद में चेंज नहीं देखें जाते हैं जैसा कि आपट सपोर्त रहने से क्या होता है कि कहीं भी रखें तो ये लूज नहीं होता है और यह्याóle प्रोप नक्गे पर होता है जिसकी वज़ा से इसकी जो पकर है दो गुनी जादा हो जाती है और ऐसा लगेगा आपको कि यह company fitted है ऐसा नहीं लग रहा है कि हमने भी इसमें फुट्रेस्ट लगाया है पताँ जीरो टुट्रेस्ट लगाने का बहुत सारा benefit मिलता है आपको यहां पर देखेंगे तो यह roof rail और यह roof rail full aluminium में silver color का रहने वाला इसमें अगर आपको black color चीए तो पहले order कर दीजे इसमें हम hydro deep print कड़ा के black लगा देंगे लेकिन यह roof rail देखेंगे तो आपको यहां से start होके end तक जाता है मतलब यह roof rail है zero to zero roof rail इसमें fitting किये गया है आइए मैं एक बार आपको आउटर चेक कराऊं तो बैक साइट से आप देखेंगे तो बैक साइट से इसमें जो काम किया गया है background और यह background इंपोर्टेट आइटम है आप जैसा कि देख पा रहे होंगे काफी finishing है इसमें after market में देखेंगे तो यहां पे यहां पे नट होते ह वो थोड़ा normal quality होता है उसका paint उड़ जाता है मतलब वो पीला पड़ जाता है कुछ दिन में पर यह वाला कभी खराब होने वाला नहीं है जब तक यानिकी गारी है आईए मैं एक बार आपको interior से अंदर का जो काम किये हैं वो चेक कराने वाले तो दर्वाजा जैसे खोलेंगे आपका welcome जो है यहां पे देखेंगे shadow light से होगा और यह shadow light देख सकते हैं full brightness में रहने वाला है और यहां पे welcome light भी आपको proper जो है यह देख सकते हैं high cross इनोवा लिखा हुआ welcome light भी इसमें लगा दिये गया है यहां पे देखेंगी तो lifelong mat यानि की GFX का mat जो है वो भी डाल दिये गया है और यह mat सबसे बढ़िया mat रहने वाला है easy to clean करने में आईए second row का भी fitting इसका check करा हूँ आपको तो second row में भी ऐसा same shadow light का brightness check कर सकते हैं बहुत बढ़िया मिल जाता है welcome light का भी fitting अच्छा मिल जाता है और यह GFX mat का जो fitting है बहुत लाजवाब है बहुत premium है इस mat का fitting तो ZX में भी जो भी requirement की काम जरुवत की चीज़े थी पूरी कर दी गई है और इस ZX के लिए Innova के लिए जो टेल लाइट लेके आया हूँ जो आपको दिखाने वाला हूँ आपको मजा आज आने वाला है आप भी इस तरीके का modification करवाना चाहते हैं Innova High Cross या फिर किसी भी अधरकार में तो विजिट करें सौन मौन कार असेशरी सौप नमबर 4849 गुर्द्वारा रोट करोल बाग न्यू दिली मैं नमबर आपको दे देता हूँ 991-766-958 नमबर रिपीट कर देता हूँ 991-766-958 आपको कुछ भी पूछना हो कुछ भी क्वाईरी है आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं देवे नमबर पर वाटसप कर सकते हैं मिलते हैं फिर इसी तरह किसी नेक्स वीडियो में नेक्स्ट कार के साथ तब तक के लिए नमस्कार